Welcome to my channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम सुन रहे हैं मंझली दीदी, जो कि शरतचंद्र जी का एक लघु उपन्यास है। दोस्तों, मेरे दूसरे वीडियो में मैंने आपको जो स्टोरी सुनाई थी उसमें ये था कि किशन जो था अपनी मंझली दीदी यानी कि हेमांगिनी को बहुत प्यार करता है, जो कि उसकी चचेरी बहन यानी कादम्बरी की देवरानी होती है। ठीक है, रिश्ते में तो उसी कुछ नहीं, लेकिन फिर भी उससे जितना प्यार उसको मिलता है, वो अनाथ बच्चा उसको अपनी माँ की तरह, अपनी बहन की तरह ट्रीट करता है। और ये देखकर कादम्बरी को जलन होती है और गुस्सा आता है, जिसकी वजह से उन दोनों में लड़ाई होती है और उस लड़ाई में उन दोनों के पति भी बीच में शामिल हो जाते हैं। तो आगे देखिए, सुनते क्या होता है। <clears throat> जो किशन होता है वो खाना खाने के लिए बैठा होता है, तभी हेमांगिनी के पति आ जाता है और उसकी जो बेटी होती है वो भाग कर आकर बताती है अपनी माँ को कि पिताजी आ गए हैं। तो मज तो हेमांगिनी को थोड़ा सा अजीब लगता है कि उसकी बेटी ऐसा क्यों, उस ऐसा क्यों कर रही है, अगर पिताजी आ भी गए हैं तो इतना इशारा क्यों कर रही है। तब वो इशारे से समझती है कि वो किशन के लिए इशारा कर रही है, क्योंकि उसके पिता को लड़ाई झगड़े की वजह से अब किशन का आना पसंद नहीं था। तो वो दोनों जाकर भाग के खाना छोड़ के छुप जाते हैं जाके। पहले तो हेमांगिनी ने अद्भुत की भांति एक बार इधर उधर देखा और फिर परेशान होकर दीवार से टिक गई। लज्जा और अपमान शल्य मानो उसकी छाती को चीरता हुआ आर पार कर गया था। दूसरे ही क्षण विपिन वहां पर आ पहुंचा। सामने ही पत्नी को इस प्रकार से देखकर उसने पूछा, क्या हुआ, ये क्या है, खाना इस प्रकार सामने रखकर क्यों बैठी हुई हो? हेमांगिनी ने कोई जवाब नहीं दिया। विपिन ने फिर और पूछा उससे, क्या फिर बुखार हुआ आया है? इसके बाद भात की जूठी थाली की ओर निगाह गई और उसने कहा, इस थाली में इतना भात छोड़कर कौन उठ गया? क्या ललित तो नहीं? हेमांगिनी ने सीधे होकर बैठते हुए कहा, नहीं, वह तो नहीं, उस घर का किशन खा रहा था, तुम्हारे डर से दरवाजे की ओट में जा छिपा है। क्यों? हेमांगिनी ने कहा, क्यों सो तो तुम ही अच्छी तरह जानते हो, और अकेला वही नहीं, तुम्हारे आने की खबर देखकर उमा भी जा छिपी है। विपिन ने मन ही मन समझ लिया कि पत्नी की बातें टेढ़े रास्ते जा रही हैं, शायद इसलिए उन्हें सीधे रास्ते पर लाने के अभिप्राय से उसने हंसते हुए कहा, बेटी आखिर किस डर से भागी? हेमांगिनी ने कहा, सो मैं क्या जानूं, शायद इस डर से भागी हो कि कहीं माँ का अपमान अपनी आंखों से ना देखना पड़े। उसके बाद एक लंबी सांस लेकर बोली, किशन ठहरा पर आया लड़का, वो तो छुपेगा ही, लेकिन हाय, पेट की बेटी को भी ये विश्वास नहीं हुआ कि उसकी माँ किसी को बुलाकर दो और कौर भात खिलाने तक की अधिकारिणी है। अब विपिन ने समझा कि सचमुच जो मामला है वो बिगड़ गया है, आगे चलकर वो कहीं उग्र रूप धारण ना कर ले। इस ख्याल से उसने पति को जो भी आरोप लगा रही थी उसको साधारण हंसी में बदलते हुए आंख मटकाते गर्दन नचाते हुए उससे कहा, नहीं तुम्हें कोई अधिकार नहीं है, भिखारी को तुम भीख तक नहीं दे सकती। लेकिन अच्छा, इन बातों को भी रहने दो। कल से तो फिर सर में दर्द नहीं हुआ ना? मैं सो, सोचता हूँ कि शहर से केदार डॉक्टर को बुला भेजूँ, और ना हो तो फिर एक बार कलकत्ता से। रोग और चिकित्सा का परामर्श वहीं का ही ठीक रहेगा। और वहाँ पर हेमांगिनी ने पूछा, उमा के सामने तुमने किशुन से कुछ कहा था? विपिन मानो आकाश से नीचे जा गिरा। बोला, मैंने कहाँ? नहीं तो। ओह, याद आ गया, उस दिन शायद कुछ कहा था। भाभी नाराज़ होती हैं, भैया बिगड़ते हैं। उमा याद पड़ता है कि वहाँ खड़ी थी। जानती तो हो ही। हाँ जानती हूँ, कहकर हेमांगिनी ने बात समाप्त कर दी। विपिन जब घर के अंदर चला गया तो उसने किशन को अपने पास बुलाकर कहा, भैया किशन, ये चार पैसे ले जा और बाजार से कुछ चना मुरमुरा लेकर खा लेना। भूख लगने पर अब मेरे पास मत आना। तेरी मंझली दीदी में इतनी शक्ति नहीं है कि वो बाहर के आदमी को एक मुट्ठी भात खिला सके। किशन चुपचाप चला गया। घर के अंदर खड़े हुए विपिन ने उसकी ओर देखकर दांत पीस लिए। कोई पाँच छः दिन के बाद विपिन ने घर में प्रवेश किया और तमतमाते हुए चेहरे से कहा, तुमने ये सब क्या बखेड़ा शुरू कर दिया है? किशन तुम्हारा कौन है जो उस पराये लड़के के लिए रात दिन अपने घर वालों से लड़ाई झगड़ा करती रहती हो? आज तो देखता हूँ भैया तक सख्त नाराज हो उठे। कुछ ही समय पहले घर में बैठकर बड़ी बहू ने पति को उपलक्ष्य और मछली बहू को लक्ष्य कहकर जोर जोर से चिल्लाकर अब शब्दों में जो तीर चलाए थे उनमें से एक भी निष्फल नहीं गया था। उन सभी ने हेमांगिनी को छेदा था और हर तीर की नोक पर जितना जहर था उतनी ही परिमाण में उस विष की मात्रा जला भी रही थी। लेकिन जेठ बीच में बैठे थे, इसलिए सब कुछ सहते रहने के लिए हेमांगिनी के सम्मुख और कोई रास्ता था ही नहीं। पहले जिस प्रकार यवन सैनिक गाय सामने रखकर राजपूतों की सेना पर बाण वृष्टि कर युद्ध में विजय लाभ करते थे, उसी तरीके से बड़ी जो बहू थी, मंझली बहू को आजकल पराजित कर रही थी। पति की बात सुनते ही हेमांगिनी भक्क से जल उठी। बोले, क्या कहते हो, जेठ जी भी नाराज हो गए? यह तो इतने बड़े अचरज की बात है कि सुनकर सहसा विश्वास नहीं होता। अब बताओ उनका गुस्सा किस तरह शांत होगा? विपिन मनी मन तो बहुत नाराज हुआ, लेकिन क्रोध को बाहर प्रकट नहीं कर सका।
इसलिए मन के भाव को मन में ही दबाकर सहजतापूर्वक बोला, हजार हो फिर भी बड़ों के संबंध में क्या कहें। उसकी बात पूरी होने से पहले ही मांगनी बोल उठी, सब जानती हूँ, मेरी बच्ची नहीं हूँ, बड़े बूढ़ों की मान मर्यादा को जानती ना हूँ, लेकिन मैं उस लड़के को चाहती हूँ, शायद इसलिए वे मुझे दिखला दिखला कर उसे भेजते हैं। कहते कहते उसका स्वर बहुत नर्म हो गया, क्योंकि अचानक अपने जेठ के संबंध में ताना मारकर वो मनी मन बहुत ज़्यादा अफसोस कर रही थी। लेकिन उसका जो भी अंदर ही अंदर वो जल रही थी, इसलिए वो गुस्से को संभाल नहीं पा रही थी। विपिन मन ही मन उन लोगों के पक्ष में था। एक पराये लड़के के लिए अपने भा, भाई भाभी के साथ बेवजह का झगड़ा कौन लेना पसंद करेगा। पत्नी को इस प्रकार लज्जित होते देखकर उसे मौका मिल गया और उसने जोर देकर कहा कि बींदते शींदते कुछ नहीं है, उनका अपना लड़का है, उसे अनुशासन में रखते हैं, काम काज सिखाते हैं, इसे तुम्हें बांधने की बात कहाँ से आ गई और तुम्हें तकलीफ भी क्यों हो हो रही है भाई? इसके अलावा वे जो भी करते हैं ठीक ही करते हैं, बड़े जो ठहरे। हेमांगिनी अपने पति के मुख की ओर देखकर पहले तो कुछ विस्मित हुई। पंद्रह सोलह साल से वो उस गृहस्थी को चला रही है, परंतु आज से पहले उसके पति में ऐसी भ्रातृभक्ति यानी भाई के प्रति भक्ति उसने कभी नहीं देखी थी। पर वो करती भी क्या? वो बोली, वे बड़े हैं तो मैं भी माँ हूँ। यदि बड़े लोग अपने हाथों अपना मान घटाते हैं तो किस प्रकार उसकी पूर्ति करूंगी? विपिन शायद कुछ जवाब देने ही जा रहा था कि रुक गया। दरवाजे के बाहर से कुंठित स्वर में एक विनम्र पुकार सुनाई दी, मंझली दीदी। पति और पत्नी दोनों ने एक दूसरे को देखा। विपिन कुछ हंसा, लेकिन उस हंसी में ना स्नेह था ना प्रीति। हेमांगिनी होंठ दबाए दरवाजे के पास उसे देखते दरवाजे के पास आ खड़ी हुई और चुपचाप किशन के चेहरे की ओर देखने लगी। किशन उसे देखते ही आहत से विगलित हो गया और जो बात पहले पहल उसके मुख में आई कह उठा, तबीयत कैसी है मंझली दीदी? क्षण भर तो हेमांगिनी कुछ बोल ही नहीं पाई। थोड़ी देर बाद पति पत्नी ने में जिसे लेकर विवाद हो रहा था उसी को सामने पाकर सारा गुस्सा उसी पर बरस पड़ा। उसने धीरे से परंतु कठोर स्वर में कहा, यहाँ क्या है और क्यों तू रोज रोज आ जाता है? किशन की छाती धक्क से रह गई। वो कठोर स्वर सच ही इतना कठोर सुनाई दिया कि कारण जो भी रहा हो, उस अभागे लड़के को ये समझते देर नहीं लगी कि वो कठोर जो स्वर है वो स्नेहपूर्ण परिहास नहीं है। भय, विस्मय और लज्जा से उसका चेहरा काला स्याह पड़ गया। किसी तरह बोला, तुम्हें देखने चला आया। विपिन ने हंसकर कहा, तुम्हें देखने के लिए आया है। पति की उस हँसी ने मानो मुँह चढ़ाकर हेमांगिनी का अपमान किया। उसने पैरों तले दबी हुई नागिन की तरह विष मुझी दृष्टि से एक बार पति की ओर देखा और तब उधर से दृष्टि घुमाकर बोली, अब तू यहाँ मत आना, जा। अच्छा, कहकर अपने चेहरे की कालिमा को हँसी में छिपाने के प्रयत्न से उसे और भी काला और विकृत करके वो मुँह नीचा किए वहाँ से चुपचाप चला गया। उस विकृति काली छाया को अपने मुँह पर लेकर एक बार पति की ओर देखकर हेमांगिनी जल्दी से कमरे के बाहर निकल गई। पाँच छः दिन हो गए, हेमांगिनी का बुखार उतर ही नहीं रहा था। कल डॉक्टर आकर बतला गया, सर्दी छाती में बैठ गई है। सांझ के दिए जले ही थे कि अच्छे अच्छे कपड़े पहने ललित ने कमरे में आकर कहा, माँ, दत्त महाशय ने यहाँ कठपुतली का नाच होगा, देखाऊं? माँ ने थोड़ा हंसकर कहा, क्यों रे ललित, पाँच छः दिन से तेरी माँ बीमार पड़ी है और तू एक बार भी पास आकर नहीं बैठा। ललित लज्जित होकर सिराने पर बैठ गया। माँ ने स्नेहपूर्वक बेटे की पीठ पर हाथ फेरते हुए कहा, यदि ये रोग अच्छा ना हुआ और मैं मर गई तो तू क्या करेगा रे? खूब रोएगा ना? हटो, तुम अच्छी हो जाओगी। ललित ने अपना एक हाथ माँ की छाती पर रख दिया। माँ बेटे का हाथ अपने हाथ में लेकर चुप पड़ी रही। ज्वर के उत्पात में बेटे का वह स्पर्श उसे बहुत शीतल महसूस करा रहा था। वो चाहने लगी कि सारा समय इसी तरह कट जाए। वो चाहने लगी कि सारा समय इसी तरह कट जाए, लेकिन ललित छुट्टी पाने के लिए छटपटाने लगा। कहीं कठपुतली का नाच शुरू ना हो गया हो, वो सोच सोच कर छटपटाने लगा। बेटे के मन की बात को जानकर माँ ने मन ही मन हँसी आ गई और उसने कहा, अच्छा जा देखा, लेकिन ज़्यादा देर मत करना। नहीं माँ, जल्दी लौट आऊँगा, कहकर ललित बाहर चला गया। किंतु थोड़ी देर बाद ही वो लौटकर आकर बोला, माँ एक बात कहूँ? माँ ने हंसकर पूछा, एक रुपया चाहिए ना? उस आले में रखे, मगर देखना एक से ज़्यादा मत लेना। नहीं माँ, रुपया नहीं चाहिए। ये बतलाओ, मेरी बात सुनोगी? माँ ने बड़े आश्चर्य से कहा, रुपया नहीं चाहिए, फिर क्या बात है?
ललित ने बिल्कुल पास में आकर चुपके से कहा, किशन मामा को एक बार आने दोगी? वे अंदर नहीं आएँगे, बाहर से ही झांक कर एक नज़र देखकर तुम्हें लौट जाएँगे। कल भी बैठे थे, आज भी आकर बैठे हैं। हेमांगिनी व्याकुल हो उठी और बोली, जा जा ललित, अभी इसी समय बुला ला। हाय रे, बेचारा बाहर बैठा है, तुम लोगों ने मुझसे कहा क्यों नहीं? मारे डर के भीतर आना ही नहीं चाहते थे। ये कहता हुआ ललित बाहर चला गया। दूसरे ही क्षण में किशन कमरे में आया और ज़मीन की ओर ताकता हुआ दीवार सटकर खड़ा हो गया। हेमांगिनी ने कहा, आ भैया आ। किशन उसी भांति स्थिर खड़ा रहा, न हिला न डुला। तब वो स्वयं उठकर उसके पास गई और हाथ पकड़कर बिस्तर पर ला बिठाया। उसकी पीठ पर हाथ फेरते हुए बोली, अरे किशन, उस दिन बक्की जकी थी क्या, इसलिए अपनी मंझली दीदी को भुला दिया? किशन फूट फूट कर रोने लगा। हेमांगिनी को बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि कभी किसी ने उसे रोते हुए नहीं देखा था। इतने कष्ट दिए जाने पर भी वो सिर झुकाए चुपचाप रह जाता था। उसने कभी किसी के सामने आँसू नहीं गिराए थे। हेमांगिनी उसके स्वभाव से परिचित थी, इसलिए उसे इतना आश्चर्य हुआ और बोली, छी, रोता क्यों है? राजा बेटे कहीं आँसू बहाते हैं? उसके इस उत्तर ने किशन धोती के छोर से आँसू पोंछता और प्राणपण से रुलाई को दबाने का प्रयत्न करता हुआ बोला, डॉक्टर ने कहा जो है कि तुम्हारे कलेजे में सर्दी बैठ गई है। हेमांगिनी हंस पड़ी, धत पगले, इसलिए रोता है, छी छी, कैसा लड़का है रे तू। ये कहते कहते खुद अपनी आंखों से भी दो बूंद आंसू टपक गए। बाएं हाथ से आंखें पोंछकर दाहिना हाथ उसके सिर पर रखे मजाक सा करते हुए उसने कहा, सर्दी बैठ गई है तो भले ही बैठ जाए, यदि मर गई तो तू और ललित मिलकर गंगा जी पहुंचा तो आओगे, क्यों पहुंचा आओगे ना? ठीक उसी समय, क्यों मंझली, आज तबीयत कैसी है, पूछते हुए बड़ी बहू दरवाजे में आ खड़ी हुई। छर को किशन की ओर तेजी नज़र से देखा उसने, बोला, लो ये तो यहाँ हाजिर है, और ये क्या मंझली के सामने रोकर दुलराया जा रहा है। हाय राम, ये ढूंगी कितने छल छंद कर जानता है। बहुत क्लांत हो जाने के बाद हेमांगिनी अभी अभी तकिए के सहारे लेट गई थी। अब तीर की तरह सीधी उठ बैठी और बोली, दीदी छः सात दिन से मैं बुखार में पड़ी हूँ, तुम्हारे पाँव पड़ती हूँ, आज तुम जाओ। कादम्बरी पहले तो सब पका गई, पर दूसरे ही क्षण उसने अपने आप को संभाल लिया और बोली, तुमसे तो मैंने कुछ कहा ही नहीं मंझली, अपने भाई को डांटती फटकारती हूँ, तुम बीच में काटने को क्यों दौड़ती हो? हेमांगिनी ने कहा, तुम्हारी डांट फटकार तो रात दिन चलती ही रहती है, घर जाकर कर लेना, यहाँ मेरे सामने डांट डपट करने की ज़रूरत नहीं और मैं करने भी नहीं दूंगी। तो क्या करोगी, घर से निकाल दोगी? हेमांगिनी ने हाथ जोड़कर कहा, मेरी तबीयत अच्छी नहीं है दीदी, तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ, या तो चुप हो जाओ या चली जाओ। कादम्बनी बोली, वाह, अपने भाई को डांट फटकार भी नहीं सकती। हेमांगिनी ने कहा, अपने घर जाकर खुशी से करो। हाँ सो तो करूँगी ही, मेरे नाम पर खूब लगाई बुझाई जाती है, आज सब निकाल दूंगी, बज्जा झूठा कहीं का। मैंने कहा, जा रे किशुन, गाय के गले की रस्सी नहीं है, दो गट्ठा बर्तन काट ला। बोला, दीदी तुम्हारे पैरों पड़ता हूँ, कठपुतली का नाच दिखाने दो। क्यों रे मुए, यही है तेरा कठपुतली का नाच? ये कहते हुए धम धम पाँव पटकती हुई कादम्बरी वहाँ से चली गई। हेमांगिनी कुछ क्षण काट की भांति बैठी रही, फिर लेट गई। बोली, तू कठपुतली का नाच देखने क्यों नहीं गया? यदि चला जाता तो ये सब काहे को होता? जब वो तुझे आने नहीं देती तो तू मेरे पास मत आया कर भैया। जवाब में किशन कुछ न बोला, चुपचाप धीरे धीरे वहां से चला गया। जवाब में किशन न बोला, चुपचाप धीरे धीरे वहां से चला गया। लेकिन दूसरे ही क्षण लौट कर आकर बोला, हमारे गांव की विशालाक्षी देवी बड़ी ही चमत्कारिक है मंझली दीदी, उनकी पूजा करने से रोग शोक मिट जाते हैं, तुम उनकी पूजा कर दो ना। अभी अभी बेवजह लड़ाई झगड़ा हो जाने से हेमांगिनी का मन बहुत ही बिगड़ गया था। असल में झगड़े डंडे से नहीं, वो तो होता ही रहता है। बढ़िया बहाना मिल जाने से ये स्वाभाविक ना जाने कैसी दुर्दशा होगी। असल में बस यही सोचकर उसकी छाती में दुख से भरी जा रही थी। कृष्ण ने लौट कर आते ही हेमांगिनी उठकर बैठ गई और उसे पास बिठाकर उसकी पीठ पर हाथ फेरते हुए देर तक रोती रही। फिर आंसू पोंछकर बोली, अच्छी हो जाने पर तुझे छिपाकर चुपचाप पूजा करने भेज दूंगी, तू अकेला जा तो सकेगा ना? किशन की मारे उत्साह के दोनों आंखें विस्फारित हो गई। बोला, बड़े मजे से अकेला चला जाऊंगा मंझली दीदी, तुम आज ही एक रुपया देकर मुझे भेज दो, कल सवेरे तक तो पूजा करके तुम्हारे लिए प्रसाद लेकर मैं लौट भी आऊँगा। प्रसाद मुंह में रखते ही तुम्हारी सारी बीमारी दूर हो जाएगी।
आज ही भेज दो ना मंझली दीदी। हेमांगिनी ने देखा अब इसे रुका नहीं जाता तो बोली, लेकिन कल लौट आने पर ये तुझे खूब मारेंगे ना। मारपीट की बात सुनकर किशन पहले तो सहम गया, लेकिन दूसरे ही क्षण बोला, हम्म मार लेंगे, लेकिन तुम्हारी बीमारी तो मिट जाएगी। यह सुनकर हेमांगिनी की आंखों में आंसू फिर बहने लगे। वो बोली, लेकिन मैं तो तेरी कोई नहीं हूँ किशन, फिर मेरे लिए तुझे इतनी चिंता फिर तक क्यों रहती है? किशन बेचारा इस प्रश्न का उत्तर कहाँ पाता। वो कैसे समझाता कि उसका पीड़ित हृदय रात दिन रो रो कर अपनी माँ को खोजता रहता है। थोड़ी देर तक हेमांगिनी के मुंह की ओर देखता रहकर बोला, तुम्हारी बीमारी जो नहीं मिट रही मंझली दीदी, छाती में सर्दी बैठ गई है ना। एक बार हेमांगिनी थोड़ा सा हंसकर बोली, मेरी छाती में सर्दी बैठ गई है तो तुझे उससे क्या, तू अपनी चिंता क्यों करता है, इतनी चिंता क्यों करता है? किशन ने आशंकित होकर कहा, चिंता क्यों ना होगी मंझली दीदी, छाती में सर्दी का बैठना बहुत बुरा होता है। यदि बीमारी बढ़ गई तो क्या होगा? तब मैं तुम्हें बुलवा भेजूंगी। बिना बुलाए तुम मत आया कर भैया। क्यों मंझली दीदी? हेमांगिनी ने दृढ़तापूर्वक सिर हिलाते हुए कहा, नहीं, मैं तुझे अब यहाँ नहीं आने दूंगी। अगर बिना बुलाए चला आया तो बहुत नाराज़ होंगी। किशन ने हेमांगिनी के चेहरे की ओर देखते हुए डरते डरते पूछा, अच्छा तो बताओ, कल सवेरे किस समय बुलाओगी? क्या कल सवेरे ही तुझे जा, तुझे आना चाहिए? किशन ने कहा, अच्छा सवेरे नहीं तो दोपहर के समय आ जाऊंगा। क्यों, ठीक है ना मंझली दीदी? ये कहते कहते उसकी आंसू आंखों में और चेहरे पर एक ऐसी व्याकुलता का भाव उठा कि हेमांगिनी मन ही मन बहुत व्यथित हो गई। लेकिन अब तो उसके कठोर हुए बिना काम नहीं चल रहा था। सबने मिलकर एक असहाय बालक को जो यातनाएं देनी शुरू की है, उन्हें किसी भी बहाने से बढ़ने नहीं देना होगा। वो तो शायद सह भी लेगा। मंझली दीदी के पास आने जाने का दंड कितना ही भारी क्यों ना हो, उसे सहने में वो कभी पीछे नहीं हटेगा। किंतु हेमांगिनी कैसे सह पाएगी? उसकी आंखों से फिर आंसू बहने लगे, लेकिन उसके मुंह फिराकर रूखे स्वर में कहा, मुझे परेशान मत कर किशन, जा यहाँ से चला जा, बुलाऊं तभी आना, जब तक आकर मुझे तंग मत करना। नहीं नहीं, परेशान तो नहीं करता मंझली दीदी, ये कहता हुआ वो लज्जित मुंह लिए हुए किशन वहां से जल्दी जल्दी चला गया। उसके जाते ही हेमांगिनी की आंखें सावन भादों की बादलों की तरह बरसने लगी। उसे साफ तौर पर यह दिखाई पड़ रहा था कि असहाय अनाथ बालक अपनी माँ को गंवा कर मुझी को अपनी माँ समझ रहा है। मेरे ही आंचल का थोड़ा सा हिस्सा उसके सिर पर लेने के लिए कंगाल की बातें ना जाने क्या क्या करने को तैयार रहता है। हेमांगिनी ने आंखें पोंछकर मन ही मन कहा, किशन मेरे भैया, तू यहाँ से रुआसा होकर चला गया, लेकिन तेरी ये मंझली दीदी तो तुझसे भी अधिक असहाय है। तुझे ज़बरदस्ती छाती से लगा लेने की क्षमता भी तेरी इस बड़ी इस बहन में नहीं है मेरे भाई, नहीं है। दोस्तों, आगे की कहानी सुनने के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिल सके और आप इस कहानी को पूरा सुन सकें, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी कहानी है और मुझे यकीन है आप सभी लोगों को ये बहुत पसंद आएगी। और अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। दोस्तों, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।